गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स तो रिज़ल्ट आने से पहले पहले ये वीडियो ज़रूर देख लें सभी स्टूडेंट्स GNDU Result आने से पहले पहले, क्योंकि बहुत सारी इंपॉर्टेंट बातें हैं इसमें। तो चलो शुरू करते हैं। सभी स्टूडेंट्स अपने अपने रिज़ल्ट का वेट कर रहे हैं, तो जो आप सबका रिज़ल्ट है वो जल्दी ही आने शुरू हो जाएंगे। तो रिज़ल्ट आने से पहले पहले आपको कुछ बातों का ध्यान रखना होगा। सबसे पहले अगर आपका रिज़ल्ट पास होगा तो आपने सभी सब्जेक्ट्स के मार्क्स चेक करने हैं और नेक्स्ट टाइम और ज़्यादा मार्क्स लेकर आने की कोशिश करनी है। और जो जो गलती आपने इस बार एग्ज़ाम देते टाइम की थी वो नेक्स्ट टाइम नहीं करनी है। अब बात करते हैं, अगर आपकी सप्ली आ जाती है किसी सब्जेक्ट में तो आपके रिज़ल्ट आते ही आपके पास दो ऑप्शन होती हैं, उनके बारे में आपने जल्दी जल्दी सोच लेना है। First option revaluation form fill करने का, second option repair form fill करने का, जिससे आप अपना रिज़ल्ट क्लियर कर सकते हो। अगर आपकी किसी सब्जेक्ट में सप्ली है, उसमें आपको बस कुछ मार्क्स से फेल कर दिया गया है और आपको लगता है कि आपको मार्क्स कम दिए गए हैं और आप पास हो सकते हो, तो आप अपने रिज़ल्ट आने के बाद एक वीक के अंदर अंदर रीवैल्यूएशन का फॉर्म फिल कर सकते हो। फिर आपका सप्ली वाला पेपर फिर से रीचेक होगा। बाकी रीवैल्यूएशन फॉर्म से रिलेटेड पूरी डिटेल में इस चैनल पर वीडियो आपको मिल जाएगी, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी है, आप जाकर चेक कर सकते हो। और अगर आपको लगता है कि आपने कुछ नहीं लिखा था पेपर में, आपका पेपर रह गया था, टाइम का पता नहीं लगा और आपकी सप्ली आ गई, तो मतलब जो आपकी सप्ली आई है वो ठीक है, फिर आप रीवैल्यूएशन का फॉर्म नहीं फिल करोगे, फिर आप रिपेयर फॉर्म फिल कर सकते हो आगे जाकर। मतलब अगर आपकी फर्स्ट सेमेस्टर में सप्ली है तो वो आप थर्ड सेमेस्टर में भर सकते हो रिपेयर का फॉर्म। अगर आपकी थर्ड सेमेस्टर में सप्ली है तो आप फिफ्थ सेमेस्टर में जाकर भरोगे रिपेयर फॉर्म। तो ये कुछ बातें थी जो आपने रिज़ल्ट आने से पहले पहले ध्यान में रखनी है। अगर कोई डाउट है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हो। तब तक इस वीडियो को लाइक कर दो, शेयर कर दो अपने सभी फ्रेंड्स के साथ। चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर देना ताकि हम जैसे ही कोई न्यू वीडियो आपके लिए लेके आएँ सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। Thank you.